हाँ जी बच्चा पार्टी, शुरू करें? यस। सो, मैं विपिन एक बार फिर आपके सामने और आज मैं लेकर आया हूँ lecture number 76 on SmartRead vocab. As usual आज के इस लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ स्मार्ट रीड ड्रिल नंबर 76 में जो पैसेज हमने आपके लिए पिक किया है इंग्लिश लैंग्वेज का, उसके difficult, complex, important words, phrases, idioms या फिर फ्रेजल वर्ब्स को। तो चलिए शुरू करते हैं with the very first word of the day which is soaring. Reference क्या लिखा है? But for Democrats, after the soaring rhetoric is over, there is no pretending that the fight that lies ahead will be anything but brutish and bitter. अब इसमें रेफरेंस में एक वर्ड आया रेटरिक, जो हम किसी प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। रेटरिक का मतलब वाक्पटुता, यानी बोलने की कला, सबको मुग्ध कर दे जो, पर कभी-कभी एट टाइम्स रेटरिक जो होते हैं वो सब्सटेंस नहीं रखते, यानी उन बातों में वजन नहीं होता, गहराई नहीं होती। खास करके पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में रेटरिक का यूज़ बहुत होता है। ठीक है, हम बात कर रहे थे सोरिंग की। सोरिंग का मतलब increasing rapidly above the usual level, यानी तेजी से बढ़ता हुआ। एडजेक्टिव के तौर पे आएगा सोरिंग। वर्ब के तरह भी आ सकता है। सोरिंग प्राइसेस अगर बोलेंगे तो एडजेक्टिव होगा, और प्राइसेस are soaring बोलेंगे तो वर्ब हो जाएगा। ठीक है, चलिए कॉन्टेक्स्ट डिस्कस करते हैं, मीनिंग डिस्कस करते हैं। अब ये जो ग्राफ देख रहे हैं आप, तेजी से ऊपर की तरफ जा रहा है, है ना, तो ये किसी भी कॉन्टेक्स्ट में हो सकता है, फ्यूल प्राइसेस के कॉन्टेक्स्ट में हो सकता है या इन्फ्लेशन के कॉन्टेक्स्ट में हो सकता है। तो जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं वो तेज़ी से बढ़ रहे हैं, है ना, सोरिंग प्राइसेस। एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं, देखते हैं कौन सा सेंटेंस सही है कौन सा गलत। Soaring crime rates have led to increase security measures. तेज़ी से बढ़ते हुए क्राइम की जो रेट है उसने सिक्योरिटी मेजर्स को आ, की तरफ वो लेके जा रहा है, यानी ऑब्वियसली जब क्राइम बढ़ेगा तो सिक्योरिटी मेजर्स बढ़ाने पड़ेंगे, है ना, बिल्कुल सही है sentence. The soaring prices of real estates are making it difficult for first time buyers, बिल्कुल सही बात है। तेजी से जो रियल एस्टेट यानी कि ज़मीन और घरों के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, उससे क्या हुआ, वो फर्स्ट टाइम बायर्स के लिए अब डिफिकल्ट हो गया है कि वो कुछ खरीद पाएँ। सही है sentence. The teacher was soaring the first boy with praises, हाँ, doesn't make any sense. Teacher was soaring, गलत है। Soaring temperatures this summer have broken all previous records, बिल्कुल सही है। इस बार जो गर्मियों में टेम्परेचर देखा हमने तेजी से बढ़ता हुआ, उसने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। क्लियर है? यस। सो आई होप आपको समझ में आ गया सोरिंग का मीनिंग एंड कॉन्टेक्स्ट। एस्केलेटिंग बढ़ना तेजी से, असेंडिंग हम किसी लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, ऊपर की तरफ जाना, बढ़ बढ़ना। और एंटोनिम्स की बात करें तो प्लमेटिंग, प्लमेटिंग धड़ाम हो जाना, नीचे गिर जाना, डिसेंडिंग नीचे की तरफ आना, डिक्लाइनिंग कम हो जाना। सो ये सारे एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे जो कि है ब्रूटिश। ब्रूटिश कहाँ से ओरिजिनेट हुआ? ब्रूट से। ब्रूट होता है एनिमल, पशु, और पशु जिसमें दया ना हो, है ना, ऐसा एनिमल, बुद्धि ना हो, दया ना हो, अपने बारे में जो सोचे, यानी कि ब्रूटिश ऐसा व्यक्ति जो एनिमलिस्टिक हो, यानी उसके अंदर सारी जानवरों वाली प्रवृत्ति हो, है ना, वृत्तियाँ हों जानवरों वाली, अपने बारे में सोचता हो और क्रूअल हो बहुत ज़्यादा, उसको हम बोलेंगे ब्रूटिश। एडजेक्टिव है ये वाला जो वर्ड है, ये एडजेक्टिव है। चलिए रेफ, रेफरेंस तो हमें पता ही है पहले से, मीनिंग देखते हैं। कैरेक्टराइज्ड बाय रफनेस और violence resembling the behaviour of a brute, यानी रफनेस या वायलेंस जंगली जानवर के जैसा, और बिहेवियर कैसा, जैसा कि एक जानवर का होता है, पाश्विक, है ना। अब ये तो लिटरल कॉन्टेक्स्ट हो गया, पशु जैसा, दांत भी पशु जैसे, पशु जैसे। ये जो पुराने, जब हम इवॉल्व नहीं हुए उससे पहले कि किसी मानव की फ़ोटो है, जंगलों में रहने वाले, है ना, तो उस समय बस खाने पे फोकस होता था, खाना ढूंढ लो कैसे भी, जानवरों को मार लो, या किसी आ, जैसे कब्जा करना है किसी टेरिटरी पे दूसरे पे, तो लोगों को मार दो, उनको हटा दो वहाँ से, अपना आ, अपना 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 वर्चस्व बैठाना है। तो इस तरीके की जो सोच होती थी, ये कैसे सोच है, ब्रूटिश, है ना, निर्दयी, बारबेरिक, ये सारे वर्ड्स एक जैसे हैं। हाँ जी, सेंटेंसेस पढ़ते हैं। The brutish landscape of the mountains was breathtaking, doesn't make any sense. Brutish landscape क्या होता है? His brutish mannerism made it clear he had little regard for others feelings. अब कोई व्यक्ति है, उसके जो तौर तरीके हैं वो कैसे हैं, ऐसा लगता है कि वो किस दूसरों की फीलिंग्स का कोई रिगार्ड ही नहीं देता है, अपने बारे में ही सोच रहा है, बिल्कुल सही है। The brutish ruler imposed harsh laws on his people, ये भी सही है। अब जो रूलर है वो बारबेरिक है, निर्दयी है, क्रूअल है, तो उसने हार्श लॉज अप्लाई कर रखे हैं, इंप्लीमेंट कर रखे हैं, इम्पोज कर रखे हैं दूसरों के ऊपर। The workers complained about the brutish working conditions in the factory. अब जो वर्किंग कंडीशंस हैं फैक्ट्री में वो कैसी हैं, ब्रूटिश हैं, यानी बिल्कुल अच्छी नहीं है, काम करने लायक नहीं है, क्रूअल है। लोगों को कोई अंदर आया, एंट्री मान लीजिए ले ली किसी ने, अब कोई तबीयत ख़राब हो गई किसी की, बट उसको बाहर नहीं जाने दिया जा रहा है, नहीं जब तक टाइम नहीं होगा आप नहीं जा सकते, कोई बात नहीं, बीमार है पड़े रहिए बीमार, ठीक है। सो इस तरीके के जो इस तरीके के अगर वर्किंग कंडीशंस हैं कहीं पे, तो वो कैसी हैं, ब्रूटिश हैं, बांध के रखा हुआ है, बिल्कुल बंधुआ मजदूर बना रखा है, ठीक है। चलिए सिनोनिम्स की बात करें, सेवेज, बारबेरिक हम डिस्कस कर चुके हैं, हार्श, क्रूअल, सारे एक जैसे हैं मीनिंग में। एंटोनिम्स रिफाइंड, एलिगेंट यानी कि सादगी भरा, पोलाइट अगेन विनम्र, ये सारे एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। Next word is evocative. Evocative, evocative क्या रेफरेंस क्या लिखा है? Perhaps it is because the Democrats can sense the opportunity to attract a larger demographic with a candidate like Kamala Harris, whose biography is evocative of America's most encompassing promise. अब इसमें बायोग्राफी यानी कि जीवनी और एनकम्पासिंग हम किस हम किसी प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। इनकम्पास का मतलब ऑल इंक्लूसिव, इनकम्पासिंग ऑल इंक्लूसिव, सबको इंक्लूड करने वाला, ऑल इंक्लूसिव, यस, सबको इंक्लूड करने वाला। सो, हम बात कर रहे थे इवोकेटिव की। इवोकेटिव का meaning bringing strong images, memories और फीलिंग्स टू माइंड, यानी याद दिलाने वाला, स्ट्रॉन्ग इमेजेस लेके आना वाला। कुछ ऐसा सीन देख लिया आपने, कुछ ऐसा सुन लिया आपने जिससे कुछ याद आ जाए आपको। रेमिनिसेंट एक वर्ड हमने डिस्कस किया था, वैसा ही ये मिलता जुलता सिनोनिमस, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो इमेज है 2011 वर्ल्ड कप फाइनल लास्ट जो सिक्स हिट किया धोनी ने, ये जो इमेज है ये इवोकेटिव है, है ना। आपको सारा वर्ल्ड कप का पूरा सिनेरियो याद आ जाता है। इवन इस मैच में क्या क्या हुआ वो सब आपको याद आ जाता है कि कैसे हमारे दो विकेट्स बहुत जल्दी गिर गए थे, फिर गंभीर आए, उन्होंने पारी संभाली, और फिर उसके बाद धोनी आए, कोहली के आउट होने के बाद उन्होंने लास्ट तक खेला। युवराज सिंह कैंसर से जूझ रहे थे, स्टिल उन्होंने बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया, मैन ऑफ द सीरीज़ रहे। सो हम इस बेसिकली इस शॉट से बहुत कुछ याद आ जाता है हमें। वर्ल्ड कप 2011 की बात कर रहा हूँ, 50 over match world cup. So ये कैसा है, इवोकेटिव है, याद दिलाने वाला। और एग्जाम्पल्स हैं Independence Day celebrations, the annual flag hoisting ceremony at the Red Fort is evocative of India struggle for independence. बिल्कुल सही बात है। जब हम देखते हैं फ्लैग होइस्टिंग सेरेमनी होती है जब इंडिपेंडेंस डे पे, इवन रिपब्लिक डे पे जो सेरेमनी होती है वो हमें दिखाती है कि हम कितने स्ट्रॉन्ग नेशन है, डाइवर्स नेशन है, कितनी तरह तरह की चीज़ें हमारे कंट्री में हैं और एक साथ हम हार्मोनाइज्ड मैनर में कैसे जीवन अपना बिता रहे हैं इस कंट्री में। सो, और ये जो है बात हो रही है कि हमारे आज़ादी की याद, वो उसका स्ट्रगल सबको याद दिलाता है, इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशंस। दूसरा एग्जाम्पल लिखा है Gandhi's Dandi March. Visiting the Sabarmati Ashram और और the coastal town of Dandi can be an evocative experience, reminding visitors of Mahatma Gandhi's historic salt march, a key moment in the Indian independence movement. अगर कोई गांधी साबरमती आश्रम गांधी जी का विजिट करे या कोस्टल टाउन डांडी में विजिट करे तो वो इवोकेटिव होता है, याद दिलाने के लिए रिमाइंड कराता है वो क्या, महात्मा गांधी जी के हिस्टोरिकल सॉल्ट मार्च को, जो कि एक की मोमेंट था इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में। बिल्कुल सही बात है, याद दिलाने वाला। एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं। The painting was evocative of childhood memories. जो पेंटिंग थी उसने चाइल्डहुड मेमोरीज को याद दिला दिया, बिल्कुल सही है। एडजेक्टिव के तौर पे आ रहा है इवोकेटिव ऑफ, ठीक है, एक साथ आएगा फ्रेज, सॉरी प्रीपोजिशन आएगी of. The sudden evocative silence made the audience restless. Evocative silence doesn't make any sense, है ना। साइलेंस के कॉन्टेक्स्ट में इवोकेटिव का क्या मीनिंग है, गलत है ये। The old photographs were evocative of a bygone era full of nostalgia. पुरानी फोटोग्राफ्स ने याद दिलाई क्या? एक बीता हुआ पूरा इरा, इरा यानी कि समयकाल, बहुत बड़े लेवल का, बहुत बड़े समय को हम बोलते हैं, मतलब लंबे समय को, जो एक लंबा पीरियड होता है उसको बोलते हैं इरा, अपने आप में काल, कालखंड। फुल ऑफ नॉस्टैल्जिया, नॉस्टैल्जिया एक और वर्ड मिला, पुरानी यादें, है ना, जो आपको उदास कर दें, खुश भी कर दें, दोनों तरीके से। नॉस्टैल्जिया, जब आप इस तरीके के कुछ फील करते हैं किसी फ़ोटो को देख के, किसी गाने को सुन के, तो आप बोल सकते हैं I am feeling nostalgic, मुझे याद आ रही है किसी चीज़ की पुरानी। The scent of fresh flowers was evocative of spring time at my grandmother's house. जो सेंट है फ्लावर्स का, यानी खुशबू जो है, वो ग्रैंड मदर, जब हम दादी या नानी जी के घर पे टाइम बिताते थे, खास करके स्प्रिंग यानी वसंत ऋतु के टाइम में, तो वहाँ पे जो महक आती थी फूलों की, वो मुझे याद दिला रही। अभी जो फूल हैं उनकी जो महक है मुझे याद आ रही है, नानी या दादी जी के मकान पे जब हम रुकते थे छुट्टियों में, वहाँ पे जब जो फूलों की महक होती थी उसकी याद दिला रही है। तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है, जो टाइम बिताते थे हम वहाँ पे उसकी याद आ रही है। इवोकेटिव सिनोनिम्स रेमिनिसेंट हम डिस्कस कर चुके हैं। सजेस्टिव मीनिंग जैसे रेडोलेंट बहुत ज़्यादा खुशबूदार, महका हुआ, एक तो ये हो गया मीनिंग रेडोलेंट का, दूसरा मीनिंग बिल्कुल रेमिनिसेंट का सिनोनिम यानी याद दिलाने वाला किसी पुरानी चीज़ को। एंटोनिम्स की बात करें तो फॉरगेटेबल, भूल जाने लायक, डल, जिससे कोई आपके अंदर इमोशन ही पैदा ना हो तो वो डल होगा, और ये सारे एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जाएंगे। Next word is eloquence. Eloquence again जैसे हमने रेटरिक का भी डिस्कस किया, आप कह सकते हैं कि एग्जैक्ट सिनोनिम तो नहीं है पर मिलता जुलता है एलोक्वेंस, ठीक है। रेफरेंस पढ़ते हैं। Barack Obama also called attention with his special eloquence to what unites the nation despite the conspiracy theories and divisions on issues as fundamental as women's reproductive freedom. Okay. Eloquence का क्या मीनिंग है? फ्लुएंट और परसुएसिव स्पीकिंग और राइटिंग, यानी कि बहुत बेहतरीन तरीके से कोई बोलने वाला हो या लिखने वाला हो तो उसकी जो राइटिंग या स्पीकिंग होगी या जो स्पीच होगी, परसुएसिव स्पीच जो होगी वो कैसी होगी? एलोक्वेंट होगी। एलोक्वेंट एडजेक्टिव के तौर पे जब आएगा, एलोक्वेंस नाउन, यानी ऐसी अगर किसी के अंदर कला है तो उसके अंदर क्या है, क्या पाते हैं हम? एलोक्वेंस पाते हैं, वाक्पटुता। या लिखने में भी हम बोल सकते हैं, वाक यानी बोलने से संबंधित, लिखने में जब किसी के पास ऐसी कला होती है तो वो भी हम बोल सकते हैं उसके पास एलोक्वेंस है। हम भी अभी एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं। Jawaharlal Nehru's tryst with destiny, just a bit. अब नेहरू जी ने 1947 जब इंडिपेंडेंस हमें मिली तो जो शाम को उन्होंने जो स्पीच दी थी पार्लियामेंट में, बहुत फेमस है, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, यानी कि डेस्टिनी के साथ मिलन, ट्रिस्ट मतलब मिलन।
और वो स्पीच बहुत दमदार स्पीच थी, बहुत सारे लोगों को प्रभावित किया, शानदार वर्ड्स उन्होंने यूज़ किए उसमें। सो, लिखा हुआ है Nehru's eloquence during his iconic speech on the eve of India's independence where he articulated the aspirations of a newly free nation remains one of the most memorable moments in Indian history. बिल्कुल सही बात है, जो स्पीच उन्होंने दी नेहरू जी ने वो अपने आप में आइकनिक है, आज भी लोग उसको पढ़ते हैं और सुनते हैं। सो, अंदर से एकदम से रोंगटे खड़े हो जाते हैं, गूज बम्प्स, यानी जो उन्होंने बोला जिस तरीके से प्रेजेंट किया वो आपको एकदम हिट करता है, है ना, अंदर तक, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, ठीक है। Abdul Kalam's address to youth, sir Kalam जब भी बोलते थे, बच्चों से बात करते थे, उनकी भी स्पीच में हमें क्या देखने को मिलता था, एलोक्वेंस, एकदम हिट करती थी उनकी स्पीच, ठीक है। Doctor APJ Abdul Kalam's eloquence in speeches, particularly his addresses to students, inspired generations of young Indians to dream big and contribute to nation building, making him a beloved figure. बिल्कुल सही बात है, उनकी स्पीच में जो वर्ड्स होते थे इतने पावरफुल यूज़ करते थे वो वर्ड्स कि वो हिट करते थे हमें और ख़ास करके स्टूडेंट्स को इंस्पायर करते थे और यंग जनरेशन को उन्होंने बहुत इंस्पायर किया कि वो नेशन बिल्डिंग में हेल्प करें। सो एलोक्वेंस, I hope आपको समझ में आया हो। और चार सेंटेंसेस हैं, देखते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। The eloquence of the landscape was visible. Again eloquence का लैंडस्केप के साथ क्या संबंध है? कोई संबंध नहीं है, गलत है। The politicians eloquence won him the admiration of the crowd. Politicians ने इस तरीके से स्पीच दी, दमदार स्पीच दी और ऐसे बेहतरीन वर्ड्स यूज़ किए, इम्पैक्टफुल वर्ड्स यूज़ किए, जिससे क्राउड से उनको क्या मिली, तारीफ मिली, एडमिरेशन। सही है sentence. She was praised for her eloquence in articulating complex ideas clearly. अब कोई लेडी है या कोई गर्ल है, उनकी तारीफ होती है क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को बहुत ही साधारण शब्दों में लोगों को समझा देती हैं, जिस जिस तरीके से लोगों को समझ में आए उस तरीके से वो समझा देती हैं, इसीलिए उनकी तारीफ होती है। आर्टिकुलेट यानी यानी कि एक्सप्रेस करना, ठीक है, सही है sentence. The professor's eloquence in conveying difficult concepts captivated the students. कोई प्रोफेसर हैं, वो इतनी सादगी से, इतने आराम से डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट्स को रिलेट करके रियल लाइफ एग्जाम्पल से आपको समझा देते हैं, बच्चों को समझा देते हैं कि सारे लोग बस मोहित हो जाते हैं, कैप्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है। कैप्टिवेट यानी मोहित कर लेना, एक तरीके से बांध लेना, मुग्ध कर लेना, ठीक है। सो ये था एलोक्वेंस आपके लिए। बात करें सिनोनिम्स की, फ्लुएंसी, आर्टिकुलेसी, एक्सप्रेसिवनेस, और एंटोनिम्स की बात करता हूँ इन आर्टिकुलेसी, क्लमजीनेस यानी कि क्या बोल रहे हैं, आधे वर्ड्स बोल रहे हैं आधे नहीं बोल रहे, क्या लिख रहे हैं कुछ पता ही नहीं है, है ना। इनकोहेरेंस यानी कोई लॉजिक ही नहीं है, कोई रिलेशन ही नहीं है जो वो बोल रहे हैं और जो उनके एक्सप्रेशंस हैं उनमें कोई को, कोई लॉजिक नहीं है, कोई तालमेल नहीं है, तो हम बोलेंगे कि इनकोहेरेंस है। जो भी स्पीच है या जो राइटिंग है, पीस ऑफ राइटिंग है, वो कैसी है, इनकोहेरेंट एडजेक्टिव के तौर पे। Next idiom is mend fences. Mend fences, mend यानी बदलाव करना, फेंसेस यानी दीवार, ठीक है, बहुत ईजी है समझने में। रेफरेंस पढ़ते हैं, showing none of the daring और empathy that is needed to mend fences with neighbours who disagree. Okay, meaning make peace with a person और ग्रुप, यानी कि झगड़े को समाप्त करके वहाँ पे शांति बनाना, उसको बोलते हैं मेंड फेंसेस। इडियोमेटिक एक्सप्रेशन है गले लगाना। गले लगाना कैसे? झगड़े को ख़त्म करके, है ना। पहले झगड़ा चल रहा है दोनों के बीच में, अब उन्होंने ख़त्म कर दिया, it means they have mended fences, ठीक है। एग्जाम्पल, सॉरी, चार सेंटेंसेस हैं, पढ़ते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। After the argument they work to mend fences and restore their friendship, यानी आर्ग्यूमेंट के बाद उन्होंने क्या डिसाइड किया? उन्होंने डिसाइड किया कि चलो झगड़ा समाप्त करते हैं और वापस से हमारी जो फ्रेंडशिप थी उसको हम रिस्टोर करते हैं, बना लेते हैं वापस से। सेंटेंस बिल्कुल सही है। She sent a heartfelt letter to mend fences with her estranged sister. उन्होंने अपनी सिस्टर को जो उनसे विवाद करके दूर चले गई, स्ट्रेंज यानी छोड़ दिया जिसको, छूट गई, चली गई विवाद करके, और अब बातचीत नहीं होती आपस में, उनको उन्होंने एक बहुत हार्टफेल्ट लेटर लिखा, बहुत संजीदगी भरा लेटर, यानी कि बहुत ज़्यादा इमोशनल लेटर लिखा, और फिर उन्होंने दोनों ने आपस में गले लगाने का फैसला किया, मिल गए वापस से, ठीक है। सेंटेंस सही है बिल्कुल। After years of hostility the two neighbours decided to mend fences and be on good terms again. दोनों नेबर्स बहुत सालों से झगड़ा था, फाइनली उन्होंने डिसाइड किया कि भाई ये कड़वाहट, हॉस्टिलिटी, कड़वाहट ख़त्म करते हैं और वापस से एक हो जाते हैं, बिल्कुल सही है। The gardener worked hard to mend fences. अब ये लिटरल मीनिंग यहाँ पे चूज़ कर लिया, पर मेंड फेंसेस इडियोमेटिक एक्सप्रेशन है जिसका मीनिंग हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ नहीं होगा। तो I hope आपको सनम समझ में आ गया हो इसका कॉन्टेक्स्ट एंड मीनिंग। सिनोनिम्स की बात करें तो रेकनसाइल हम प्रीवियस किसी लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, रिजॉल्व, हार्मोनाइज, ये सारे सिनोनिम्स हैं, एक जैसे मीनिंग है इनके। एंटोनिम्स यानी डिसरप्ट, ख़त्म कर देना, यानी कि एक तरीके से जो चल रहा था उसको आप ख़त्म कर दें। रिलेशनशिप चल रहा था, आपने डिसरप्ट कर दिया, है ना। अपसेट, एलिनेट, एलिनेट यानी आपने किसी को अपने से दूर कर दिया। एलियन, एलियन का कॉन्सेप्ट क्या होता है? जो कहीं और की दुनिया के लोग, है ना। तो आपने किसी और को, मतलब किसी व्यक्ति को किसी और दुनिया में भेज दिया, अपनी दुनिया से अलग कर लिया, तो आपने एलिनेट कर दिया, अलग कर दिया उसको। सो, ये थे एंटोनिम्स मेंड फेंसेस के। That's it बच्चा पार्टी। क्या करना है, हमेशा की तरह हर एक वर्ड पे, और जो यहाँ पे ईडियम भी मिला हमें, हर एक वर्ड या ईडियम पे अपना खुद का सेंटेंस बनाना है आपको, और आपका जो जो सेंटेंसेस का पूरा एक ग्रुप बने उसको एक सिंगल कमेंट के तौर पे ड्रॉप कर देना है इस वीडियो लेक्चर के कमेंट्स सेक्शन में। अगर आप ऐसा करते हैं तो सबसे ज़्यादा आप लर्न करते हैं, ये बात मैं हमेशा बोलता आया हूँ। ठीक है, दूसरा काम, मैं हूँ Telegram पे, this is my user name on Telegram. जिन भी बच्चों ने स्मार्ट रीड कोर्स परचेज कर लिया है पर अभी तक ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, I don't know for what reasons, वो अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट मेरे साथ शेयर करें और I will share the I will share the Telegram group link with you. Group join करें बिकॉज एक्चुअल डिस्कशन उसी प्राइवेट ग्रुप में हो रहा है। तीसरा काम, पूरा लेक्चर आपने देखा, लेक्चर देखने के बाद आपको जाना है आपके स्मार्ट रीड कोर्स के डैशबोर्ड पे और अटेम्प्ट करनी है SmartRead drill number 76 with utmost focus of yours. Attempt करने के बाद आपको पिक करनी है आपकी आरसी स्पीड क्या रही और आपका आरसी लेवल क्या रहा इस एक्सरसाइज में। दोनों के स्क्रीनशॉट्स लेके ड्रॉप कर देने हैं हमारे प्राइवेट Telegram ग्रुप में, so that I can check, I can assess, I can gauge your performance and then I will be able to help you accordingly. मैं विपिन आपसे मिलता हूँ एक नए लेक्चर में कुछ नए वर्ड्स के साथ। Take care.